गुड मॉर्निंग बच्चों, welcome to our school Kids R Us. आज हम करने वाले हैं chapter 12 ratio and proportion exercise 12.3, उसका question number 1। If the cost of 7 metre of cloth is rupees 294, अगर 7 मीटर का जो क्लॉथ है उसकी कॉस्ट जो है वो 294 होती है, तो हमें बोल find the cost of 5 metre of cloth. तो हमें जो 5 मीटर का जो क्लॉथ है उसकी कॉस्ट जो है वो हमें पता करनी है। Okay, cost of 7 metre of cloth equal हमें दी है रुपीज़ 294। अभी हमें इसके लिए, क्योंकि हमें 5 मीटर के क्लॉथ की कॉस्ट पता करनी है, तो हमें 1 मीटर के क्लॉथ की पहले कॉस्ट पता करनी पड़ेगी। ओके बच्चों, तो 1 मीटर के क्लॉथ की कॉस्ट पता करने के लिए हमें 294 को हमने 7 से डिवाइड किया तो हमारा आंसर आया रुपीज़ 42। तो इस प्रकार जो रुपीज़ 42 है वो 1 मीटर क्लॉथ का कॉस्ट हुआ। अभी को, कॉस्ट 5 मीटर के क्लॉथ की कॉस्ट पता करने के लिए हम 42 मल्टीप्लाई 5 करेंगे तो हमारा आंसर आएगा रुपीज़ 210। तो इस प्रकार जो कॉस्ट होगी 5 मीटर के क्लॉथ की वो होगी रुपीज़ 210। अभी question 2, Ekta earn rupees 1500 in 10 days, how much will she earn in 30 days. Ekta जो है 1500 रुपीज़ जो है 10 डे में कमाती है, तो वो बोलिए कि वो 30 डे में कितने रुपए कमाएगी। तो यहाँ पे भी हमें पहला दिया है 10 डेज़ का, तो हमने पहले लिखा उसने 10 डे में 1500 कमाया। क्योंकि अब हमें 30 डे के निकालनी है तो पहले हमें 1 डे का उसकी निकालनी पड़ेगी कि 1 डे में वो कितना कमाती है। तो इसके लिए हमने 1500 को 10 से डिवाइड किया तो हमारा रुपीज़ निकला 150 रुपीज़ उसने 1 डे में कमाया। अभी क्योंकि हमें पूछा है 30 डे में उसने कितना कमाया, तो हमने इसलिए 150 को 30 से मल्टीप्लाई किया तो हमारा आंसर आया रुपीज़ फोर फाइव फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो उसने जो है अर्न किया 30 डे में वो है रुपीज़ 4500। ओके, इसी प्रकार क्वेश्चन 3 है, if it has rain 276 metre millimetre in the last 3 days, अगर लास्ट 3 डेज में टू थाउ-, टू हंड्रेड सेवेंटी सिक्स जो है मीटर रेन हुआ है तो, अ, how many centimetre of rain will fall in one full week. तो कितना रेन जो है एक फुल वीक में हो सकता है। Assume that the rain continue to fall at the same rate, और ऐसा सोचिए आपकी एज्यूम कीजिए कि पूरे पूरे डे जो है 7 के 7 डे जो है रेनफॉल जो हुआ है वो सेम रेट में हुआ है। तो हमें पता है कि रेन जो है 3 डेज में 276 एम एम हुई, तो क्योंकि हमें 7 डेज़ का रेन निकालना है तो हमें पहला 1 डे का रेन निकालना पड़ेगा, 1 डे में कितना रेन हुआ। तो इसके लिए हमें 276 को 3 से डिवाइड करना पड़ेगा, क्योंकि हमें पता है कि जो हमें लास्ट थ्री डेज़ की रेंज दी गई है तो लास्ट थ्री डेज़ की रेंज जो है वो टू सेवेंटी सिक्स है तो टू सेवेंटी सिक्स को थ्री से डिवाइड किया तो हमें आया नाइन्टी टू एम एम। अभी जो रेन है सेवन डे में, सेवन डे में जो रेन है वो हुई नाइन्टी टू मल्टीप्लाई सेवन तो आंसर हमारा आया six hundred forty four M M M. तो इस प्रकार उन्होंने सेवन डे में जो है six hundred forty four M M बरसात हुई है। क्वेश्चन फोर है, cost of five K G of wheat is thirty point fifty rupees. Okay, what will be the cost of eight K G of wheat. यहाँ पे भी हमें पाँच के जी के वीट की कॉस्ट दिए थर्टी पॉइंट रुपीज़ थर्टी और फिफ्टी पैसा। तो हमें क्या करना पड़ेगा, जो रुपीज़ थर्टी और फिफ्टी पैसा है उसको फाइव से डिवाइड करके पहले एक किलो की रेट पता करनी पड़ेगी, तो ही हम एट के जी की रेट पता कर सकते हैं। तो पहले हमने वन के जी के रेट पता की, तो वन के जी की रेट हमारी आई सिक्स रुपीज़ टेन पैसा। अभी हमने सिक्स रुपीज़ टेन पैसा को एट किलो से मल्टीप्लाई किया क्योंकि हमें एट किलो की रेट पता करनी है, तो हमारा आया फोर्टी एट रुपीज़ एट्टी पैसा। ओके, इसी प्रकार बी जो है, बी में हमें पूछा है what quantity of wheat can be purchased in sixty one rupees. तो सिक्सटी वन रुपी में कितना वीट हम परचेस कर सकते हैं। तो हमें पता है कि अगर हम हमारे पास थर्टी पॉइंट फिफ्टी पैसा होता है तो हम फाइव के जी वीट परचेस कर सकते हैं। फ्रॉम रुपीज़ वन, अगर हमको रुपीज़ वन में कुछ परचेस करना है तो रुपीज़ वन में हम five upon thirty rupees thirty fifty पैसा परचेस कर सकते हैं। तो हमें अभी यहाँ पे दिया है कि सिक्सटी वन रुपीज़ में कितना कर सकते हैं, तो हम fifty upon thirty rupees thirty पचास थर्टी रुपीज़ थर्टी फिफ्टी पैसे को जो है मल्टीप्लाई करेंगे सिक्सटी वन से, और जो जो पॉइंट यहाँ पे जो यहाँ पे जो हमें दिया है, यहाँ पे जो डेसिमल पॉइंट दिया है नीचे, उसको अगर हमने यहाँ कट आउट कर दिया तो यहाँ पे हमारे दो जीरो आ गए। ओके, तो इस प्रकार हमने कट आउट किया इसको, तो हमारे पास आंसर आया टेन के जी। तो कितना के खरीद सकते हैं वो, तो टेन के जी वो जो है वीट खरीद सकते हैं सिक्सटी वन रुपीज़ में। ओके, इसी प्रकार क्वेश्चन फाइव है, the temperature drop fifteen degree Celsius in the last thirty days. जो टेम्परेचर जो है फिफ्टीन डिग्री सेल्सियस कम हो गया है लास्ट थर्टी डेज में। If the rate of temperature drop remain the same, how many degree will the temperature drop in the next ten days. जो टेम्परेचर है वो फिफ्टीन डिग्री सेल्सियस अगर लास्ट थर्टी डेज में घट गया है तो रेट ऑफ टेम्परेचर जो ड्रॉप होगा इसी प्रकार सेम रेट से ड्रॉप होता रहा तो कितना डिग्री टेम्परेचर ड्रॉप हो जाएगा नेक्स्ट टेन डेज में। तो हमें पता है कि थर्टी डेज़ के अंदर फिफ्टीन डिग्री टेम्परेचर जो है वो ड्रॉप हो गया है। ओके, तो degree of temperature dropped in last thirty days, last thirty days में जो टेम्परेचर ड्रॉप हुआ वो हुआ फिफ्टीन अपॉन थर्टी।
उसको कट आउट किया फिफ्टीन के टेबल से तो हमारा आंसर है one upon two degree. Degree of temperature dropped in last ten days, तो लास्ट टेन डे में जितना ड्रॉप हुआ वो हुआ one upon two multiply ten, इसलिए फाइव डिग्री। ओके, दस five degree Celsius temperature dropped in ten days. Okay, अभी है question six, Shaina pays rupees seven thousand five hundred as rent rent for three months. How much does she has to pay for a whole year if the rent per month remain same? अगर वो तीन महीने का seven thousand five hundred rupees देती है तो बोलिए उसको पूरे साल का कितना रेंट देना पड़ेगा अगर रेंट जो है वो पर मंथ सेम रहता है। तो हमें पता है साइना ने जो रेंट दिया पर मंथ थ्री मंथ का वो है seven thousand five hundred. Okay, अभी ट्वेल्व मंथ का रेंट हो जाएगा उसका two thousand five hundred multiply twelve. कैसे जो वन मंथ का हमने रेंट निकाला है यहाँ पे, तो वन मंथ का जो हमारा रेंट आया वो है seven thousand five hundred divide by seven thousand five hundred divide by seven thousand five hundred को हमने डिवाइड किया, जो है हमारे पास जो थ्री मंथ्स थे उससे, तो हमारा आया टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड। अभी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड को हमें ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करने का, तो हमारा आंसर आएगा थर्टी थाउजेंड। तो उसको साल में थर्टी थाउजेंड रेंट पे करना पड़ेगा। ओके, अभी क्वेश्चन सेवन है, cost of four dozen banana is rupees sixty. अगर चार दर्जन का बनाना जो है रुपीज़ सिक्सटी में मिलते हैं तो how many bananas can be purchase for rupees twelve point fifty. तो ट्वेल्व पॉइंट फिफ्टी रुपीज़ में कितने बनाना आएंगे? हमें पता है फोर बनाना, फोर दर्जन बनाना जो है हमें मिल रहे हैं, फोर दर्जन बनाना हमें सिक्सटी रुपीज़ में मिल रहे हैं। अभी फोर्टी एट बनाना जो है हमें, उसके बाद हमें दिया है कि फोर दर्जन, फोर दर्जन माने एक दर्जन माने ट्वेल्व, तो फोर दर्जन माने हुआ फोर्टी एट बनाना। तो फोर्टी एट बनाना इस प्रकार हमें सिक्सटी रुपये में मिले हैं। ओके, फ्रॉम सिक्सटी, अगर हम सिक्सटी रुपीज़ के अंदर फोर्टी एट बनाना खरीद सकते हैं तो वन रुपीज़ में हमें मिलेंगे फोर्टी एट अपॉन सिक्सटी, माने उसको कट आउट अगर हमने किया तो हमें मिला जो है वो फोर अपॉन फाइव। अगर फोर्टी एट अपॉन सिक्सटी को हमने कट आउट किया तो हमें मिला twelve four, four upon five. Okay, तो ट्वेल्व के टेबल से इसको कट आउट किया, ट्वेल्व फोर जा फोर्टी एट, ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी। ओके, अभी ट्वेल्व, अगर हमने रुपीज़ ट्वेल्व पॉइंट फिफ्टी में जो नंबर ऑफ बनाना कितने परचेज़ किए वो हुए हमारे four upon five multiply twelve point fifty. Okay, तो हमारा आंसर आया टेन बनानास। ओके, कितना आंसर आया हमारा टेन बनानास। तो इस प्रकार हमने रुपीज़ ट्वेल्व पॉइंट फिफ्टी में टेन बनानास परचेज किए। अभी जो क्वेश्चन एट है उसमें हमें बोला गया है The weight of seventy two books is nine K G what is the weight of forty such books? Seventy two book का अगर वेट नाइन के जी है तो फोर्टी ऐसी बुक्स होंगी, उनका वेट कितना होगा? तो the weight of the seventy two book equal nine K G जो वेट है सेवेंटी टू बुक का वो है nine K G weight one book का हुआ नाइन अपन सेवेंटी टू, माने उसको कट आउट किया तो हमारा आंसर आया वन अपन एट, नाइन के टेबल से नाइन वन नाइन, नाइन एट जा सेवेंटी टू, तो वन अपन एट आया। तो the weight of forty books, तो फोर्टी बुक्स का वेट हो गया one upon eight multiply forty, eight और फोर्टी को कट आउट किया तो हमारा आंसर आया फाइव के जी। तो इस प्रकार फोर्टी बुक्स का वेट हुआ फाइव के जी। क्वेश्चन नाइन है हमारा, a truck require one hundred eight litre of diesel for covering a distance of five hundred ninety four kilometre. एक ट्रक जो है उसको जो five hundred ninety four kilometre cover करने के लिए वन हंड्रेड एट लीटर डीजल की जरूरत पड़ती है। How much diesel will be required by the truck to cover a distance of one thousand six hundred fifty kilometre. तो कितना डीजल जो है ज़रूरी होगा एक ट्रक के लिए अगर वो one thousand six hundred fifty kilometre जाएगी। तो एक ट्रक को अगर वन हंड्रेड एट लीटर डीजल चाहिए होता है five hundred ninety four cover करने में, तो हमने लिखा है यहाँ पे for covering for covering five hundred ninety four kilometre a truck will be required one hundred eight litre. अभी वन किलोमीटर का हम निकालेंगे तो वन किलोमीटर का होगा तो one hundred eight upon five hundred ninety four आया। ओके, तो इसको अगर हमने कट आउट किया तो हमारा आंसर आया टू अपन इलेवन। ओके, तो टू अपन इलेवन अगर इसको फिफ्टी फोर के टेबल से कट किया तो फिफ्टी फोर टू जा one hundred eight, fifty four eleven जा five hundred ninety four. Okay, और ऐसे भी two for covering one thousand six hundred fifty kilometre a truck will be required. अभी हमें कहा है one hundred six one thousand six hundred fifty kilometre cover करने के लिए कितना रिक्वायर करेगा, उसके लिए कितना लीटर हमें चाहिए। तो two upon eleven multiply one thousand six hundred fifty, तो टू अपन इलेवन से one thousand six hundred fifty cut गया तो हमारा आंसर है थ्री हंड्रेड लीटर। ओके, कितना आएगा थ्री हंड्रेड लीटर्स। अभी क्वेश्चन नंबर टेन है, Raju purchase ten pen, Raju ने टेन पेन खरीदे for rupees one fifty, Manish buy seven pen for rupees eighty four. Raju ने टेन पेन खरीदे रुपीज़ वन फिफ्टी में और मनीष ने सेवन पेन खरीदे एट्टी फोर रुपये में। Can you say who get the pen cheaper, किसको सस्ता पेन मिला आप बता सकते हो? तो हमें पता है राजू ने जो है टेन रुपये में टेन सॉरी टेन पेन खरीदे वन फिफ्टी में। तो अभी अगर हमें टेन पेन खरीदे उसने, अभी हमने वन पेन कितने में ख़रीदा वो निकालेंगे तो one fifty divide by ten माने उसने वन पेन रुपीज़ फिफ्टीन में ख़रीदा। इस प्रकार मनीष ने जो है परचेस किए seven pen eighty four rupees में। अभी मनीष ने वन पेन ख़रीदा जो है वो एट्टी फोर अपन सेवन माने ट्वेल्व रुपीज़ में ख़रीदा, तो मनीष को जो है सस्ता पेन मिला है।
क्वेश्चन इलेवन है, Anish made forty two run in six over and Anup made sixty three run in seven over, who made more run per over. Anish ने फोर्टी टू रन बनाए छः ओवर में और अनूप ने सिक्सटी थ्री रन बनाए सेवन ओवर, किसने ज़्यादा रन्स बनाए हैं? तो आनिश ने हमें पता है कि छः ओवर में फोर्टी टू रन बनाए, तो एक ओवर का निकालने के लिए हमें फोर्टी टू को सिक्स से डिवाइड किया तो हमारा है सेवन रन। ऐसे अनूप ने सेवन ओवर में सिक्सटी थ्री रन बनाए, तो एक ओवर में उसने जो रन बनाया वो निकालने के लिए हमें सिक्सटी थ्री डिवाइड सेवन करना पड़ेगा, माने नाइन रन। तो इस प्रकार Anup made more run per over. तो इस प्रकार हमारा आंसर आया कि अनूप ने जो है ज़्यादा रन बनाए पर ओवर। ओके बच्चों, तो इस प्रकार ये एक्सरसाइज यहाँ फिनिश होती है बच्चों। थैंक यू बच्चों, have a nice day, bye.